भारत का मिशन चंद्रियान 3 चान पर लैंड होने वाला है और अब चान के सदा सर्फ दो दिन दूर है इस रोगे चंद्रियान 3 मिशन के सौफ लैंडिंग में अब 48 वंटे का वक्त बचा है भारत इने बल्कि पूरी दुनिया की निगाहे इस मिशन पर टिकी रहे 23 अगस के शाम 6 बजे होने वाली सौफ लैंडिंग से पहले चंद्रियान 3 का स्वागत किया गया है और ये स्वागत किसी और ने नहीं बलकि 2019 वे चान के लिए उडान भढ़ने वाले चंद्रियान 3 के भाई चंद्रियान 2 ने किया है जी है चंद्रियान 2 के ओर्बिटर ने चान की कक्षा में चंद्रियान 3 का स्वागत गया और दोनों के बीच संपर्गी हुआ सुमवार को चंद्रियान 3 द्वारा इसके बारे में त्वीट कर चानकारी दी गई में बताया गया है कि चंद्रियान 2 के और्बिटर ने चंद्रियान 3 के लेंटर मोट्यूल का स्वागत किया दोनों के बीच वी पक्षिय संपर्क इस्ताफित किया गया MOX के पास अब लेंटर मोट्यूल तक पहुचने के लिए कई डूट है लेंडिंग का लाइट इवेंट शाम पांच बच कर 20 मिर्ट पर शुरूप हो जाएगा साल 2019 में भारत ने अपना मिशन चंद्रियान 2 लाँच किया था यह आखरी मोट्य तक सही गया था लेकिन सौफ्ट लेंडिंग में करबड़ी हो गई थी चंद्रियान 2 क्रैश हुआ था लेकिन इसने अपना काम किया था चंद्रियान 2 का ओर्बिटर पिशले 4 साल से चांग के इरदिः चाक्टर लगा रहा है और अपना काम कर रहा है अब 4 साल के बाद जब जिक्रम लैंडर फिर्स से चांग के पास पहुँछा है तब चंद्रियान 2 का और्बिटर एक्टिव हुआ है। आपको बता दे के स्ट्रों ने चंद्रियान 3 के लैंडिंग के लिए 23 अगस्त यानी विद्वाश शाम 6 बच कर 4 बिनट का समय तैट दिया है। अगर सब कुछ सही हुआ तो इस वक्त पर विक्रम लैंडर चान की सता पर लैंड हो जाएगा और प्रग्यान डोवर बहार आएगा। चान पर सूर्य उदय होती ही विक्रम लैंडर के काम शुरूद होगा। और तभी सौफ्ट लैंडिंग में इसकी बाद पृत्वी के हिसाब से 14 दिन तक प्रग्यान डोवर अपना काम करेगा। और चान पर प्रग्यान डोवर इस दोरान विक्रम लैंडर के एर्थ गिर्दी होगा। वहां से दोनों की गतिविटी कैमरे में कैद रूपी। विक्रम लैंडर प्रग्यान पर नसर रखेगा जबके प्रग्यान डोवर चान के सताब पर रिसर्च करेगा। यूरो रिपोर्ट टीम न उसने शर्ड